नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज से हम एक नई सीरीज़ चालू कर रहे हैं जो 2023-24 की किताब मिशन बुनियाद है, जो दिल्ली सरकार के द्वारा बनाई गई है और बच्चों को जो कराई जाती है हिंदी अच्छी करने के लिए, उस किताब का हम पहला पार्ट आज सॉल्व करने वाले हैं। पहले पार्ट का नाम है बंटीलाल। तो बंटीलाल हम कहानी को पढ़ेंगे, उसके बाद उसके प्रश्न उत्तरों को जानेंगे। यह इस पार्ट की पहली वीडियो है, इस सीरीज़ की पहली वीडियो है। इस सीरीज़ को हम पूरी सीरीज़ इस चैनल पर डालेंगे अगर आप लोगों का सपोर्ट रहा तो। तो अच्छे से वीडियोस को देखिए और वीडियोस को लाइक कीजिए।
हमारी कहानी का नाम है बंटीलाल। मैं और मीठी बहुत दिनों से घर में रह रहे हैं। मीठी जब छोटी थी तब हम दोनों रोज़ एक साथ घूमने जाते थे। एक दिन मीठी की नटखट बिल्ली ने मेरे पेट को फाड़ दिया। उस दिन मीठी बहुत रोई। उसे लगा कि मैं तो मर ही गई। तब माँ ने मेरे पेट में रुई भर दी। उन्होंने धागे से मेरा पेट सिल दिया। मेरी हालत में सुधार देखकर मीठी को बहुत मज़ा आया। उसने मेरे शरीर पर काले और पीले रंग की धारीदार पट्टी लगा दी। बड़े प्यार से लाल रंग भी भर दिया। उस दिन से सभी मुझे बंटी लाल कहकर बुलाने लगे। यह नया नाम तो मुझे कमाल का लगा। ह ह ह। पहला प्रश्न है, इस कहानी के पात्रों के नाम लिखिए। तो पात्र कौन-कौन से थे इसमें? पहला है बंटीलाल। पात्र क्या होते हैं, किस किस के नाम आए हैं। और दूसरा क्या नाम था? मीठी, मतलब कौन कौन सी चीज़ इसमें है, पात्र क्या है। तीसरा है नटखट बिल्ली, इसमें एक और कौन थी? नटखट बिल्ली। एक किरदार और कौन था? नटखट बिल्ली। और लास्ट थी इसमें माँ। तो ये मुझे चार किरदार मिले इसमें। अगला है क्वेश्चन, मीठी क्यों रोई? मतलब कि मीठी क्यों रोई, तो इसका जवाब देना है। तो उत्तर में लिखिए, मीठी की नटखट बिल्ली ने बंटीलाल का पेट फाड़ दिया था। मीठी की मीठी की नटखट बिल्ली ने बंटीलाल का पेट फाड़ दिया था, जिस कारण मीठी को लगा कि जिस कारण मीठी को लगा कि बंटीलाल तो मर ही गया। क्या? बंटीलाल तो मर ही गया।
यह सोचकर मीठी बहुत रोई। रोई रोई। आपको किन किन बातों पर रोना आता है लिखिए। तो आप अपनी तरफ से कुछ भी लिख सकते हैं। हमारे आंसर कुछ इस तरह से हैं। पहला, किसी व्यक्ति के डांट लगा देने पर। पहला क्या होता है, अगर कोई डांट देता है तो हमें थोड़ा दुख होता है, रोना आता है। छोटे बच्चों का है ये, जो छठी से सातवीं का है, तो उस हिसाब से आंसर्स कुछ लिखने की कोशिश की है। किसी व्यक्ति के डांट लगा देने पर, जब कोई व्यक्ति डांट देता है। दूसरा पॉइंट है इसका, भूख लगने पर। अक्सर बच्चे कब रोते हैं? जब उन्हें भूख लगती है, भूख लगने पर। ये उम्र ऐसी होती है जब ज़्यादा भूख लगती है, तो बच्चे भूख लगने पर अक्सर रोने लगते हैं। चोट लग जाने पर, तीसरा पॉइंट क्या है? चोट लग जाने पर, जब बच्चों को चोट लग जाती है। चौथा पॉइंट है बड़े भाई के तंग करने पर। अक्सर क्या होता है, बड़े भाई या बड़ी बहन होती है तो वो परेशान करते हैं इस उम्र में एक दूसरे भाई बहन को अलग-अलग चीज़ों को लेकर। तो ये पॉइंट भी मुझे अच्छा लगा। पांचवा प्र-, पांचवा पार्ट है इसका, लड़ाई होने पर पिट जाने पर। क्या पॉइंट है? लड़ाई होने पर पिट जाने पर। जब लड़ाई होती है और पिट जाते हैं, अगर जीत जाते हैं पिटते नहीं हैं तब तो खुशी होती है, लेकिन जब पिट जाते हैं, चोट लग जाती है, तो फिर रोना आता है। अब इसी में और भी पॉइंट हो सकते हैं कि पसंदीदा चीज़ें ना मिलने पर, और भी कई सारे कारण हैं, तो आप वो भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चौथा प्रश्न कह रहा है, अगर आपका कोई दोस्त उदास हो जाए, आप उसे हंसाने के लिए क्या-क्या करेंगे? यहाँ हंसाने के लिए भी हो सकता है और खुश करने के लिए क्या-क्या करेंगे ये भी हो सकता है। तो पहला क्या है, उसका मन बदलने के लिए, उसका मन बदलने के लिए।
बदलने के लिए उसे बाहर घुमाने की कोशिश करेंगे। उसका मन बदलने के लिए उसे बाहर घुमाने की कोशिश करेंगे। जो बच्चे हमारे साथ रेगुलर अभ्यास करते हैं वो साथ के साथ अभ्यास कीजिए, और अगर आप सीधा आंसर चाहते हैं तो वीडियो के लास्ट में आपको तुरंत सीधा आंसर मिल जाएगा आगे करके वीडियो। दूसरा पॉइंट है, उसकी पसंदीदा चीज़ खिलाने की कोशिश करेंगे। हर किसी को कुछ ना कुछ पसंद होता है, तो आप उसे उसकी पसंदीदा चीज़ भी खिला सकते हैं। ये हमारे हिसाब से था। उसकी पसंदीदा, उसकी पसंदीदा जो उसको पसंद हो वो चीज़ खिलाते हैं। ज़्यादातर उस उदास होता है तो दोस्त यही करते हैं। तीसरा पॉइंट है, उसे चुटकुला सुनाने की कोशिश करेंगे ताकि वो हंसे, उसका मन बहले। उसे चुटकुला सुनाने की कोशिश करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल पर जाके 60 वीडियो का कोर्स और बाकी वीडियोस भी अवश्य देखें। उसे चुटकुला सुनाने की कोशिश करेंगे। चौथा पॉइंट है, उसे बाकी दोस्तों के बीच ले जाने की कोशिश करेंगे ताकि उसका मन बहल सके। उसे बाकी दोस्तों के बीच ले जाने की कोशिश करेंगे ताकि उसका मन बहल सके।
पांचवा प्रश्न है, आप अपने किसी मनपसंद खिलौने के बारे में खास बात लिखिए। तो पहला है, मेरा मनपसंद खिलौना मेरी साइकिल है। ये छठी सातवीं के बच्चे की है तो उन्हें साइकिल पर पहुँच जाते हैं वो उस उम्र में, इसलिए मैंने ये चीज़ लिखी है यहाँ पर। मेरा मनपसंद खिलौना मेरी साइकिल है। इसी का दूसरा पॉइंट है, मेरी साइकिल बहुत तेज़ चलती है। क्या पॉइंट है? मेरी साइकिल बहुत तेज़ चलती है। मेरी साइकिल बहुत तेज़ चलती है। तीसरा पॉइंट है, यह लाल रंग की साइकिल है। यह लाल रंग की साइकिल है। तीसरा पॉइंट गलती से दूसरा लिख गया था। चौथा पॉइंट है, मैं घर के कई काम साइकिल से कर लेता हूँ। इस सवाल में खिलौने की बात की गई है और मेरे हिसाब से छठी, सातवीं, आठवीं के बच्चे खिलौने से खेलना पसंद नहीं करते हैं, थोड़े बड़े हो जाते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पर साइकिल लिया है। शायद आप लोग अगर पसंद करते हैं तो आप लोग बाकी चीज़ों के बारे में भी लिख सकते हैं। मैं घर के कई काम साइकिल से कर लेता हूँ। आज का पांचवा पॉइंट है हमारा, मेरी साइकिल सिर्फ टायर के हवा से चल जाती है। मेरी साइकिल सिर्फ टायर के हवा से चल जाती है। टायर के हवा से चल जाती है। इसमें डीजल या पेट्रोल भी नहीं लगता। इसमें डीजल या पेट्रोल भी नहीं लगता।
अगर इन प्रश्न उत्तरों को आपको लिखने में दिक्कत होती है तो हमारे चैनल पर सात से ज़्यादा सीरीज़ बनी है आप जैसे कमज़ोर बच्चों के लिए जो हिंदी में कमज़ोर है।
मुझे आशा है ये पहली कहानी आपको पसंद आई होगी। तो इसी तरह की और कहानी को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए। प्लेलिस्ट में और नीचे डिस्क्रिप्शन में ये वीडियोस आपको लगातार मिलती रहेगी लाइन वाइज। और शुरू से अंग्रेजी और गणित सीखने के लिए आप हमारे आसान विद आदित्य चैनल से भी जुड़ सकते हैं।